कि उन्होंने ये नहीं कहा कि मुझे ये बन रहा है वो बनना है ये पद चाहिए वो पद चाहिए उन्होंने मुझे कहा कि तेलंगाना के बदलाव के लिए तेलंगाना के विकास के लिए वो काम करना चाहते हैं तो आज चुनाओ का लगभग आखरी दिन हैं, कल आखरी दिन है, चुनाओ खतम होने वाला है, प्रचार खतम होने वाला है, कुछ दिनों में आप सब अपना वोट डालने जाएंगे, किसको वोट दोगे, येवर की वोट वेस्तारू, लेकिन आज, क्योंकि चुनाओ के आखरी दिन हैं, प्रचार के, मैं आप से थोड़ी गहराई में बात करना चाहती हूं, मैं आप से कहना चाहती हूं, कि कौनसे कौनसे सवाल आपको पूछने चाहिएं, कि कुछ आर से और राजनेतिक दलों से, कावट्टी इंकोर रेंडु मूड रोजुल्लों मी रंदरू मी अमूल्य मैन ओटु हक्कुनु विन्योगिन्सुकुने अवकाशम होच्चिंदी, कावट्टी कोन्नी विश्यालू, नेनु सम्षिप्टंगा मीमी तोनी विवरिंचालानु कुन्नारू, राजकिया नीदी एंटी, राजकिया नायकुला आलोचन लेंटी, राजकिया विवस्त स्थितिकतु लेंदी, मी अंदर इतों नेनु वोके सारी माटला डालनु कुन्टु नानू, देखो ये प्रदेश आपने बनाया है, ये राजकिया नीदी, आपका अंदोलन था, यहांके नौजवानों का, किसानों का, मल्दूरों का, बेहनों का, आपका अंदोलन था, जिसने ये प्रदेश बनाया, आपने अपने अधिकार मंगे, अपनी आवाज उठाई, और आपकी आवाज को सुना, कॉंग्रेस पाटी ने, उस समय सोनिया गांधी जी मेरी माता जी थी, उन्होंने आपकी आवाज को सुना, मीरू मी आलोचनल वेल्लबुच्चारू, मी हक्कुलन अडिगारू, उद्यमालू चेसारू, प्रानालन अरिपिंचारू, मी त्यागालन ग्रहिंची नमातल्ली सोनिया गांधी गारू, मी को समय इरास्टा नियर पर चारू, आपके संघर्ष को समझा, और आपकी परिशानियों को समझा, लेकिन संघर्ष आपका था, आपके खून पसीने से बनाईये प्रदेश, सैक्णों नौ जवानों ने अपनी जान दी, कि त्यलंगाना बने, और प्रदेश की सारी जन्ता ने एक सपना देखा था, वो सपना था, कि त्यलंगाना में अपना ही राज होगा, कि त्यलंगाना में ऐसी सरकार बनेगी,